हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर ताज़ा मौसम समाचार में। चलिए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल। वीडियो को शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में बताएं अपने जिले का नाम। आज बारिश बर्फबारी के आसार। हरिद्वार व ऊधम सिंह नगर में शीतलहर और घने कोहरे का ऑरेंज अलर्ट। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह के मुताबिक राज्य के कुछ इलाकों में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना है। उत्तराखंड के पाँच जिलों में पर्वतीय इलाकों में अगले 48 घंटे के दौरान बारिश और बर्फबारी की संभावना है। इससे तापमान में तेजी और गिरावट आएगी। प्रदेश में ठंड बढ़ने के आसार हैं। वहीं मैदानी जिले ऊधम सिंह नगर, हरिद्वार में शीतलहर और घना कोहरा छाए रहने की आशंका है। मौसम विभाग ने शीतलहर को देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं गुरुवार सुबह से ही राजधानी देहरादून समेत प्रदेश के कई इलाकों में सूर्यदेव के दर्शन नहीं हुए हैं। सुबह से ही कोहरा छाया हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह के मुताबिक राज्य के कुछ इलाकों में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की संभावना है, जिसके चलते उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग और देहरादून के पर्वतीय इलाकों में बारिश व बर्फबारी की संभावना है। हालांकि मौसम का बदला मिजाज सिर्फ 48 घंटे तक ही देखने को मिलेगा। 31 दिसंबर को पश्चिमी विक्षोभ कमजोर पड़ने से ठंड का असर कम होगा। लखनऊ में टूट रहा ठंड का रिकॉर्ड, शीतलहर कोहरे का सितम जारी, जाने अन्य जिले का हाल। आपको बता दें, पश्चिमी यूपी के कई जिलों में शीतलहर जारी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में शीतलहर का प्रकोप बरकरार है। शाहजहांपुर, मेरठ और बरेली में ठंड का कहर जारी है। बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर और सहारनपुर में भी पिछले पंद्रह दिनों से कड़ाके की सर्दी के बीच लोगों की आंखें खुल रही हैं। पछुआ हवाओं ने इस इलाके में गलन में लगातार इजाफा किया है। शाहजहांपुर, बरेली, पीलीभीत और मेरठ में भी ठंड का डबल अटैक लोगों को देखने को मिल रहा है। इन जिलों में भी न्यूनतम तापमान 6 से 7 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना हुआ है। लखनऊ में टूट रहा ठंड का रिकॉर्ड, शीतलहर कोहरे का सितम जारी, जाने अन्य जिले का हाल। पहाड़ों पर बर्फबारी और बर्फीली हवाओं ने यूपी में ठिठुरन और हाड़ कपाने वाली ठंड बढ़ा दी है। हालात यह हैं कि अधिकांश जिलों में लोग घरों में छुपने को मजबूर हैं। घने कोहरे और शीतलहर की वजह से अधिकतम और न्यूनतम तापमान में तेजी देखी गई है, जिसके चलते लोगों को दिन में भी सर्दी का कहर झेलना पड़ रहा है। राजधानी लखनऊ में ठंड ने 10 वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। कमोबेश यही हालत अन्य जिलों की भी है। वेस्ट यूपी और एनसीआर में सर्दी का सितम देखने को मिल रहा है। निजी मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर के मुताबिक कुछ जगहों पर आज कोल्ड डे की स्थिति कम होने की संभावना है। वहीं उत्तर भारत के कई हिस्सों में घने से बहुत घना कोहरा छाया रहने के आसार हैं। आज पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली के कुछ हिस्सों में घना कोहरा छाया रहेगा। कुछ हिस्सों में बेमौसम बारिश होने की भी संभावना। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।